एक बार फिर मैं आप सबके लिए दिवाली के बचे हुए दिए के कुछ ऐसे कमाल के टिप्स लेकर आई हूँ जिसे देख के आप सभी बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। दिवाली में हम सभी दिए तो जलाते ही हैं घर में, लेकिन उसके बाद ये यूज़ किया हुआ दिया कई लोग उठा के रख देते हैं और ऐसे ही पड़ा रहता है, टूट भी जाती है या फिर कुछ लोग पानी में बहा देते हैं या फिर फेंक देते हैं। तो फेंकना तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए क्योंकि ये जो दिया है बाती बहुत ही शुभ होते हैं, क्योंकि हमने दिवाली के दिन इसे जलाया है तो फेंकना नहीं चाहिए। आप इस दिए को कई तरह से यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सारे दिए को इकट्ठा कर लीजिए और उसमें से बाती निकाल के रख लीजिए। बाती को भी यूज़ करने का मैं तरीका आपको बताऊंगी, क्योंकि ये जो बाती होती है बहुत ही शुभ होती है। तो अब आपको ले लेना है गर्म पानी। पानी अगर अच्छी खासी गर्म है, यानी कि आपने बॉईल किया है पानी को, तो 10 मिनट के लिए इस पानी में सारे दिए को डिप करके रख दीजिए। थोड़ा सा बेकिंग सोडा और डिटर्जेंट पाउडर रख दीजिए या फिर लिक्विड विम जेल रख के, और आपको 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। पानी कम गर्म है तो आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए, जिससे कि जो जलने की जो कालापन लग जाती है दिए में वो खुद ब खुद निकल जाएगी और साथ में जो तेल घी की चिकनाई रहती है वो भी निकल जाती है। तो इस तरह से दिए को साफ़ कर लेना है। उसके बाद 2-3 पानी से, साफ पानी से आप इसे धो लीजिए। धो के आपको इसे सुखा के रख लेना है, जिससे कि आप पूरे साल इस दिए को कई तरह से यूज कर सकते हैं। तो फेंकने के बजाय आप सारे दिए को इकट्ठा करके इस तरह से धो के सुखा लीजिए। फैन के नीचे रख सकते हैं या फिर धूप में रख के सुखा लीजिए और फिर किसी डब्बे में भर के या फिर प्लास्टिक की बोतल है तो उसमें भर के और रख लीजिए और सालों भर इसे यूज कर सकते हैं। तो मैं यूज़ करने का पहला आइडिया बता रही हूँ। इसके लिए हमें ले लेना है एक दिया जो बीच में रखेंगे और दोनों तरफ से हम दिया को इस तरह से औंध के रखेंगे। दिया की जगह पे आप कुछ भी रख सकते हैं, जिससे कि हम ऊपर से एक दिया को इसके ऊपर अटका के रख सकें। अब लेना है रुई बाती। तो मोटी वाली बाती अगर है तो वो ले लीजिए, नहीं तो खुद से बना लीजिए। और अब रखना है इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल, बहुत ज़्यादा नहीं रखेंगे, बस बाती गीली हो जाए उतना ही रखना है। बाती को बस तेल से भिगाना है। और अब हम इसे जला लेंगे। जलाने के बाद ऊपर से एक साफ दिया को हम इस तरह से रखेंगे और तब तक रख के छोड़ देना है जब तक कि बाती पूरी तरह से जल ना जाए। कम से कम 15 से 20 मिनट लग जाते हैं इसे जलने में। तो बाती पूरी तरह से जल गई है और ये जो दिया है अभी काफ़ी गर्म है। तो मैं बाकी के दिए हटा ली हूँ और इसी प्लेट में इस दिए को रखती हूँ। ये आप देख सकते हैं नेचुरल काजल तैयार हो जाती है। काजल तो हम सभी लगाते हैं आँखों में, पर मार्केट से जो खरीद कर लेकर आते हैं उसमें काफ़ी केमिकल्स होते हैं। गांव में आज भी इस तरह से काजल तैयार किए जाते हैं। तो इस तरीके से काजल आप बना सकते हैं। अगले टिप्स के लिए हमें चाहिए एक दिया, तो पुरानी दिया ही लेनी है। और अब रखना है इसमें 4 से 5 बाती। दिवाली की जो बची हुई बाती होती है उसे गलती से भी नहीं फेंकना चाहिए। ये जो बाती है बहुत ही शुभ बाती होती है और इसे जलाना और इसका धुआं पूरे घर में दिखाना बहुत ही शुभ होता है। इससे पॉजिटिविटी आती है।
एक अच्छी सी स्ट्रॉन्ग वाइब आती है, साथ में इसे कीड़े मकोड़े भी दूर भागते हैं। तो इसमें थोड़ा सा रखना है आपको कपूर। कपूर रखने से एक अच्छी सी खुशबू भी रहेगी, साथ में कीड़े मकोड़े भी कपूर की खुशबू से दूर भागते हैं, निगेटिविटी दूर भागती है और आसानी से ये बाती सारे जल भी जाते हैं। तो जितनी भी बाती है वो सब आप डब्बे में भर के रख लीजिए और हर रोज़ शाम को चार से पाँच बाती को इस तरह से जला के इसका धुआँ पूरे घर में दिखाइए और जहाँ बेड है, कॉर्नर है, वहाँ पे थोड़ी देर के लिए छोड़ भी दीजिए, जिससे कि इसके धुआँ से जो अंदर कॉर्नर में छुपा होगा मच्छर या कीड़े वो निकल के भागेंगे। चलिए नेक्स्ट टिप्स देख लेते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए एक दिया, साफ सुथरी दिया लेना है, गंदा बिल्कुल नहीं होना चाहिए और गैस पे इसे रख देंगे। गैस ऑन करने के बाद दिए में रखेंगे एक चम्मच सरसों का तेल और आधी चम्मच जीरा। जब जीरा अच्छे से चटक जाए तो गैस को ऑफ कर दीजिए और अब इसमें रखना है एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर पाउडर आप यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो एक लाल मिर्च को कई टुकड़ों में तोड़ के और इसमें रख दीजिए, या फिर आप चाहें तो मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं, तीखा अगर नहीं पसंद है तो। और इस तरह से आप दही में या फिर लस्सी में छौंक लगा के देखिए, लस्सी का या फिर दही का स्वाद दुगना हो जाती है। ये दही बच्चे बड़े सभी मांग मांग के खाएँगे। ये जो दही है ये आलू के पराठे के साथ, मेथी के पराठे के साथ बहुत टेस्टी लगती है। तो सबसे पहले दही में थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और काला नमक मिक्स कर लीजिएगा टेस्ट के अकॉर्डिंग, और उसके बाद इस तरह से छौंक लगाइए। ये दही इतना टेस्टी लगता है, यकीन मानिए एक बार आप इस तरह से छौंक लगा के और फिर बना के खा के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है, खासकर पराठे के साथ। चलिए नेक्स्ट टिप्स देख लेते हैं। तो अब हमें चाहिए एक दिया, और दिया को मैं अच्छे से धो ली हूँ। थोड़ा सा गीला करना भी इसे ज़रूरी है तो इसलिए भी धोई हूँ। और अब हमें ले लेना है ग्रेटर। ग्रेटर तो हम सभी अपने घर में रखते हैं, बड़ा या छोटा। तो जो भी आपके पास ग्रेटर है उस ग्रेटर की धार को तेज करने में आप इस दिए का यूज़ कर सकते हैं। कई बार इसकी धार कम हो जाती है, शार्पनेस कम होती है, तो जब हम लौकी को कद्दूकस करते हैं या फिर आलू को ग्रेट करना है, नहीं हो पाती है, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है या अच्छे से ग्रेट नहीं होती है। तो इस ग्रेटर की धार को शार्प करने के लिए दिया को ऊपर से इस तरह से आपको खींचना है, पर बहुत ज़्यादा ताकत लगा के नहीं, नहीं तो ग्रेटर ख़राब हो जाएगी या फिर मुड़ भी सकती है। बस हल्के हाथों से इसके ऊपर इस तरह से इसको खींचना है, तो इससे इसकी शार्पनेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और ये जो पाउडर नीचे देख रहे हैं गिर रहा है, उसे भी हमें नहीं फेंकना है, उसे भी हम यूज़ करेंगे। तो बस जितने भी आपके पास ग्रेटर है इस तरह से दिए से आप उसको शार्प कर सकते हैं। और ये जो पाउडर है उसे फेंकने के बजाय आप इससे पूजा का बर्तन धो सकते हैं, बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाती है। कितना भी पानी का दाग होगा या फिर कालापन आ गई होगी लोटे में या फिर पूजा की प्लेट में, वो सब मिनटों में साफ़ हो जाएगी। इसमें थोड़ा सा आप बेकिंग सोडा डाल दीजिए और लिक्विड विम जेल या फिर शैम्पू रख सकते हैं, जिस भी चीज़ से आप पूजा के बर्तन धोते हैं थोड़ा सा मिक्स कर दीजिए। और अब इस पाउडर से जब पूजा के बर्तन को आप साफ़ करेंगे तो बर्तन बिल्कुल नए जैसी हो जाती है, चमक उठती है और जो पानी के दाग होते हैं वो भी निकल जाते हैं। चलिए लास्ट टिप्स देख लेते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए गेहूँ का आटा। गेहूँ का आटा ही लेना है, कुछ और आटा नहीं लीजिएगा।
दो चम्मच लेना है। इसमें मिक्स करना है एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा और आधी चम्मच वॉशिंग पाउडर और पानी की मदद से आपको डो तैयार कर लेना है। तो एकदम हार्ड डो तैयार करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो पानी आप अंदाज से रखिएगा और इतना रखिएगा जिससे कि ये हार्ड डो तैयार हो सके। तो मैं दो चम्मच आटा ली थी तो इसमें लगभग तीन चम्मच मैं पानी भर के रखी हूँ और हार्ड डो तैयार कर ली हूँ। तो इस तरह से डो तैयार करने के बाद अब लेना है हमें मिट्टी का दिया और मिट्टी के दिया में इसे दबा दबा के भर लेना है। भरने के बाद हम इसे धूप में रखेंगे सूखने के लिए। अगर फ़ैन के नीचे आप सूखने के लिए रखते हैं तो पूरी रात के लिए छोड़ दीजिए जिससे कि ये दिए में अच्छे से सेट हो जाए। अब इससे हम किचन सिंक की क्लीनिंग करेंगे। किचन सिंक में दिन में कई बार बर्तन धोते हैं जिससे कि तेल घी की चिकनाई सिंक में लग जाती है। जब स्क्रबर से इसे साफ़ करते हैं तो साफ़ तो हो जाती है, पर फिर भी तेल घी की चिकनाई, खासकर घी की चिकनाई सिंक में कई बार लगी रह जाती है। तो हम आटा का यूज़ करते हैं। गेहूँ का आटा कई लोग क्या करते हैं, सिंक में छिड़क देते हैं और उससे साफ़ करते हैं, उससे चिकनाई तुरंत चली जाती है। लेकिन वो आटा धीरे धीरे करके किचन सिंक के पाइपलाइन में जाके जमा हो जाती है और जिस वजह से ब्लॉकेज हो जाती है, पानी कई बार नहीं निकलती है। तो इस तरह से जब आटे में आप वॉशिंग पाउडर और बेकिंग सोडा को रख के और बना लेते हैं दिए में रख के, तो इससे आप जब सफाई करेंगे आसानी से सफाई भी हो जाएगी किचन सिंक और साथ में आटा भी पाइपलाइन में नहीं जाएगी। बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक है, आप इस तरह से किचन सिंक को क्लीन करके देखिएगा, मिनटों में ही क्लीन हो जाती है, बिल्कुल नए जैसी हो जाती है। तो इसको पानी से धो लेना है अच्छे से और अब आप देख सकते हैं कि सिंक कितने अच्छे से साफ़ हो गई है। तो बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक है। आपको कैसा लगा आज के सारे ही टिप्स कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Bye bye, take care.